हेलो दोस्तों, मैं सोनाली सिंह आप सभी का स्वागत करती हूँ अपने YouTube channel SS Study पर। और आपको बता दूँ कि dsssb के एग्जामिनेशन बहुत जल्द आने वाले हैं, चाहे prt की बात करें, tgt, pgt की, आपको पता ही है, राइट। तो उसी के रिगार्डिंग आज का हमारा ये वीडियो होने वाला है। nios के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैं आपको करवाने वाली हूँ, ठीक है। mcq question रहेंगे, इंपॉर्टेंट रहेंगे, लेवल देख के ही आपको समझ आ जाएगा कि क्वेश्चन कितने अच्छे और इंपॉर्टेंट हैं, राइट। तो बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करेंगे, लेकिन इससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बिना किसी देरी के कर दीजिए, क्योंकि आगे भी ऐसा इन्फॉर्मेटिव कंटेंट मैं आपके लिए लेकर आने वाली हूँ। तो यहाँ पर आपको दिख रहा है क्वेश्चन नंबर 1, आंसर भी आपको बताऊँगी। अगर आप खुद से साथ ही साथ आंसर करना चाहते हैं तो वीडियो को रोककर आप अपना आंसर कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। और लास्ट में आप बताएंगे कि आपके कितने सही आंसर बने। तो है क्वेश्चन नंबर 1 यहाँ पे, प्राचीन काल में शिक्षा को स्थान की एक प्रक्रिया समझा जाता था जो चलती थी जन्म से मृत्यु तक, युवा होने तक, लगभग 25 वर्षों तक, इनमें से कोई नहीं। देखिए आज के पर्सपेक्टिव में इसका आंसर आप मत दीजिएगा, बात हो रही है प्राचीन काल में, ठीक है। तो देखिए मैं बता दूं इस क्वेश्चन का आंसर पहले भी सेम ही था और आज भी सेम है। शिक्षा क्या है प्राचीन काल में और अब जन्म से लेकर मृत्यु तक चलने वाली एक प्रक्रिया है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 2 है यहाँ पर, प्राचीन काल में शिक्षा का शुभारंभ किस संस्कार के बाद होता था? उपनयन संस्कार, अन्नप्राशन संस्कार, मुंडन संस्कार, इनमें से कोई नहीं। तो इनको मैं डिटेल में भी आपको समझा दूंगी, लेकिन अभी इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए जो आपको लगता है। देखिए इस क्वेश्चन का आंसर होगा ए, उपनयन संस्कार के बाद शिक्षा की शुरुआत या फिर शिक्षा का शुभारंभ होता था। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 3, गुरुकुल व्यवस्था के बारे में सत्य नहीं है, जो सच नहीं है वो आपको बताना है। गुरुकुल की शिक्षा मुफ्त थी, विद्यादान सर्वोत्तम समझा जाता था, गुरु के लिए शुल्क लेना वर्जित या निश्चित था, राजा मुख के पुत्रों के लिए अलग व्यवस्था थी। तो जो सत्य नहीं है वो आपको छांटना है और बताना है जी। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा डी, राजा मुख के पुत्रों के लिए अलग शिक्षा अलग व्यवस्था थी। तो ऐसा बिल्कुल नहीं था, सब साथ में पढ़ा करते थे गुरुकुल प्रणाली में। क्वेश्चन नंबर 4 है, प्राचीन काल में अध्यापन विधि थी, कैसी थी अध्यापन विधि? जैसे आजकल तो प्लेवे मेथड यूज़ होता है, ठीक है, डेमोन्स्ट्रेशन मेथड यूज़ होता है, तो पहले कैसी थी शिक्षा? मौखिक संवाद, पढ़ना और लिखना, केवल संस्कृत में पढ़ना में लिखना, पाठ याद करना। तो फोर्थ का सही उत्तर हो जाएगा ए, मौखिक संवाद पर आधारित थी, यानी कि एक और गुरु होता था और दूसरी ओर उसके शिष्य। मौखिक रूप से गुरु बोलते थे और जो शिष्य होते थे वो ज्ञान को सुन करके ग्रहण करते थे। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 5, निम्न में से क्या असत्य है? गुरुकुल में नामांकन बगैर प्रवेश परीक्षा के होते थे, यानी कि कोई एंट्रेंस एग्जाम नहीं होता था। बी है, गुरुकुल में शिक्षा, अ, व्यक्तिगत आधार पर दी जाती थी, एक संस्थान के रूप में नहीं, ठीक है। सी है, इस्लामी प्राथमिक शिक्षा मकतब में दी जाती थी जबकि उच्च प्राथमिक मदरसों में।
डी, इस्लाम शिक्षा का मूल कुरान होता था। तो जो असत्य है वो आपको छांटना है। ए हो जाएगा असत्य, गुरुकुल में नामांकन बगैर प्रवेश परीक्षा के होते थे, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। एंट्रेंस के लिए आपको टेस्ट देना पड़ता था। टेस्ट कैसा? अब जैसा कॉम्पिटिटिव एग्जाम वाला नहीं, टेस्ट आपको कैसे देना पड़ता था? जिस प्रकार की शिक्षा आप ग्रहण करना चाहते हैं, ठीक है, अगर आपको अस्त्र शस्त्र चलाना सिखाया जाएगा तो उसके बारे में आपको आना चाहिए थोड़ा सा, ठीक है। इसके अलावा अगर अध्ययन अध्यापन की बातें की जाएँ तो उसका ज्ञान भी बच्चा अपने घर से सीख के आता था पहले की तरह, ठीक है। जैसे आज भी बालक सबसे पहले उसका स्कूल क्या कहा जाता है, उसका घर ही उसका विद्यालय कहा जाता है। तो प्राचीन समय में भी ऐसा ही था, अपने घर से बच्चे सीख कर आते थे और गुरु उनको सही मार्गदर्शन प्रदान करते थे, ठीक है। तो इसका आप लगा लेंगे ए। छठा क्वेश्चन, औपनिवेशिक काल में शिक्षा के मध्य में लाख रुपए का बजट अनुदान कब दिया गया? आई रिपीट, औपनिवेशिक काल में शिक्षा के मध्य में लाख रुपए का बजट अनुदान कब दिया गया? 1972 में, 1992 में, 1813 में या फिर 1835 में? तो छठे का सही उत्तर आप लगाएंगे 1813 में। अगला question, question number seven, Lord Macaulay के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? William Bentinck, Lord Cornwallis, Lord Auckland या फिर चार्ल्स मेटकाफ। ये देखिए आए हुए क्वेश्चन है, ठीक है, ऐसे ही नहीं है, आए हुए क्वेश्चन है, nios के हैं। तो अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप कर दीजिए, ठीक है। तो सातवें का सही उत्तर हो जाएगा ए, विलियम बेंटिक, यानी कि लॉर्ड मैकाले के समय में भारत का गवर्नर जनरल था विलियम बेंटिक। इसके अलावा आप हमारा दूसरा चैनल बी ए टॉपर्स को भी सब्सक्राइब करके रखिए, क्योंकि वहाँ भी कुछ कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पर वीडियो डालती रहती हूँ मैं। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एट, सीमित वित्तीय संसाधनों के साथ हमारे लिए यह संभव है कि हम सारी जनता को शिक्षित करें, कथन किसका है? लॉर्ड मैकाले का, विलियम बेंटिक का, चार्ल्स वुड का या फिर हंटर कमीशन का? तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर हो जाएगा लॉर्ड मैकाले का, ठीक है। लॉर्ड मैकाले ने कहा था कि सीमित वित्तीय संसाधनों के साथ हर संभव तरीके से जनता को शिक्षित करना उनका प्रयास है, ठीक है। किसका? लॉर्ड मैकाले ने कहा था। क्वेश्चन नंबर नाइन, अंग्रेजी की शिक्षा का माध्यम किसके कहने पर बनाया गया? लॉर्ड मैकाले, सैंडर, सैंडलर आयोग, हटार्ग समिति या फिर हंटर आयोग। देखिए इंग्लिश की शुरुआत जो हुई थी, ठीक है, वो मैकाले से हुई थी, तो इसका सही उत्तर आप लगा लेंगे Lord Macaulay. Question number ten, Wood dispatch के बारे में क्या सत्य नहीं है? ठीक है, देखिए ये सारी चीज़ें जो आप पढ़ रहे हैं, मैकाले, वुड डिस्पैच, ठीक है, ये सभी जो है आज़ादी से पहले के आए हुए आयोग हैं, ठीक है, जो भारत में शिक्षा को लेकर आए। कोई अंग्रेजी शिक्षा को महत्व देता था, किसी ने हिंदी के लिए कार्य किया, लेकिन आज़ादी से पूर्व क्योंकि अंग्रेज़ों का प्रभुत्व था, इसलिए यहाँ पर इंग्लिश को बढ़ावा दिया गया कि जो शिक्षा है वो इंग्लिश में हो, ठीक है। अब आपको समझ आ रही होगी मेरी बात। क्वेश्चन हमारा टेंथ था वुड डिस्पैच के बारे में जो सत्य नहीं है वो आप बताएंगे। शिक्षा का मैग्ना आल्टो समझा जाता है, ब्रिटिश संसद द्वारा शिक्षा नीति के रूप में अपनाई जाने वाली सरकारी घोषणा थी। देश भर में विद्यालयों को श्रेणीवार किया गया। इसका शत प्रतिशत क्रियान्वयन किया गया। तो जो सही नहीं है दसवें का वो है डी, इसका शत प्रतिशत क्रियान्वयन किया गया। तो ऐसा बिल्कुल नहीं था, इसकी शुरुआत ज़रूर हो गई थी लेकिन पूरी तरीके से इसका क्रियान्वयन नहीं किया गया था। Question number eleven, Hunter commission की विशेषता थी विद्यालय परिचर्चा को विविध रूप देने तथा व्यावसायिक शिक्षा आरंभ करने का यह प्रथम प्रयास था। ठीक है, परिचर्चा को विविध रूप देने और व्यावसायिक शिक्षा की शुरुआत करने का प्रयास था। आप समझ गए होंगे। बी देखिए, इसके अनुशंसा पर मेडिकल की पढ़ाई शुरू की गई। इसने प्राथमिक शिक्षा पर बल दिया। उपयुक्त सभी सत्य हैं। तो देखिए ग्यारहवें का सही हो जाएगा ए। हंटर कमीशन की विशेषता यह थी कि विद्यालय परिचर्चा को विविध रूप देने तथा व्यावसायिक शिक्षा आरंभ करने का प्रथम प्रयास किया। किसने? हंटर कमीशन ने। इसको हिंदी में हंटर आयोग कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, कौशल विकास पर बल दिया। किसने दिया? स्किल पर, स्किल डेवलपमेंट पे। हंटर कमीशन ने, सैडलर कमीशन ने, हार्दिक समिति ने या फिर इनमें से कोई नहीं। तो बारहवें का सही होगा हार्दिक समिति। तेरहवा क्वेश्चन, बहुप्रौद्योगिकी यानी कि पॉलीटेक्निक का उदय हुआ अबाउट प्रतिवेदन से, सप्रू समिति से, हटार्ग समिति से या फिर सैडलर आयोग से। बताइए। तो तेरहवें का सही उत्तर होगा बहुप्रौद्योगिकी यानी कि पॉलीटेक्निक की जो शुरुआत हुई थी, उदय हुआ था, वो हुआ था अबाउट प्रतिवेदन से, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, वार्ता समिति के अध्यक्ष थे महात्मा गांधी, विनोबा भावे, जाकिर हुसैन या फिर पंडित जवाहरलाल नेहरू। फोर्टीन का आप लगा लेंगे C, Zakir Hussain. Question number fifteen, Wardha scheme यानी कि बेसिक शिक्षा के मुख्य लक्षण क्या नहीं थे? क्या नहीं थे? ऑप्शन, कार्य आधारित शिक्षा, विद्यार्थियों को स्वावलंबी बनाना, शिक्षा अहिंसात्मक होनी चाहिए, शिक्षा को तकनीकी बनाना। तो question number fourteen, sorry question number fifteen का सही उत्तर हो जाएगा डी, शिक्षा को तकनीकी बनाना। वार्धा स्कीम यानी कि बेसिक एजुकेशन में देखिए बच्चे को कभी भी टेक्निकल एजुकेशन नहीं दी जाती, उसको बेसिक पढ़ाया जाता है। बेसिक शिक्षा में तो बेसिक ही पढ़ाएंगे, तो आप ये वाला लगा लेंगे इसका डी। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, बेरोजगारी की समस्या का समाधान शिक्षा में निहित है, इसकी चर्चा कहाँ है? सार्जेंट रिपोर्ट में, जाकिर हुसैन प्रतिवेदन में, हंटर आयोग में या फिर वुड डिस्पैच में। तो सिक्सटीन का सही उत्तर हो जाएगा ए, सार्जेंट रिपोर्ट में। सेवनटीन क्वेश्चन, निम्न क्या सत्य हैं? राधाकृष्णन आयोग नाइनटीन एटी फोर से फोर्टी नाइन, मुदालियर आयोग नाइनटीन फिफ्टी टू, कोठारी आयोग, उपयुक्त सभी। तो देखिए सेवनटीन का हो जाएगा सही डी, क्योंकि सारे ही सही हैं।
और सबका जो टाइमिंग यहाँ पर लिखा है वो भी सही है, इसी टाइम पर ये सभी आयोग आए हुए हैं, तो आप लगा लेंगे डी। एटीन क्वेश्चन, पहली बार द्वितीय द्विवर्षीय प्राथमिक शिक्षा प्रशिक्षण की अनुशंसा किस आयोग ने की? यानी कि दो वर्ष की प्राथमिक शिक्षा की जो अनुशंसा शुरुआत की एक तरीके से किस आयोग ने की, किस आयोग ने इस पर बात की? मुदालियर आयोग ने, कोठारी आयोग ने, शिक्षा पर राष्ट्रीय समिति ने, यशपाल समिति ने। तो देखिए जब आप केंद्रीय विद्यालय का एग्ज़ाम देते हैं तो वहाँ पर यहाँ से काफ़ी मतलब कहते हैं ना के बराबर क्वेश्चन बनते हैं, लेकिन D S D triple S B में अगर आप देखेंगे तो nios से इतने क्वेश्चन आपको देखने मिल जाएंगे, इसलिए मैं आपको ये करवा रही हूँ। तो एटीन का सही उत्तर क्या होगा? ए, मुदालियर आयोग, ठीक है। इसने पहली बार दो वर्षीय प्राथमिक शिक्षा की का प्रशिक्षण की अनुशंसा की। प्रशिक्षण यानी शिक्षक ट्रेनिंग, ठीक है। थोड़ा सा मैं यहाँ पे करेक्ट कर दूँ, शिक्षक प्रशिक्षण यानी कि टीचर ट्रेनिंग की शुरुआत की किसने? मुदालियर आयोग ने। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, वर्ष नाइनटीन फिफ्टी एट महिलाओं की शिक्षा पर एक राष्ट्रीय समिति का गठन किया गया, इसका चेयरपर्सन था कौन था? दुर्गाबाई देशमुख, लक्ष्मण स्वामी मुदालियर, राधा कृष्णन या फिर यशपाल। तो नाइनटीन का सही उत्तर हो जाएगा ए, दुर्गाबाई देशमुख। इसकी कौन थी चेयरपर्सन? क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, किसने कहा था कि पूर्व बाल्यावस्था शैक्षिक संस्थाओं में प्रवेश के लिए कोई परीक्षा अथवा साक्षात्कार नहीं होने चाहिए? I repeat, किसने कहा था कि पूर्व बाल्यावस्था शैक्षिक संस्थाओं में प्रवेश यानी एंट्री के लिए कोई भी परीक्षा या फिर इंटरव्यू नहीं होना चाहिए? यशपाल समिति ने कहा था, देशमुख समिति ने, मुदालियर समिति ने, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो देखिए इसका सही उत्तर हो जाएगा बीसवें का ए, यशपाल समिति कहती है कि कोई भी एंट्रेंस एग्ज़ाम नहीं होना चाहिए, ठीक है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, यशपाल समिति के बारे में क्या अस क्या सत्य है, जो सच है वो आप छाटेंगे। बस्ता भारी नहीं होना चाहिए, पाठ्य पुस्तक विद्यालय की संपत्ति होनी चाहिए, गश्त कार्य का बोझ नहीं होना चाहिए, प्राथमिक कक्षा की सभी पुस्तकें अवधारणा आधारित होनी चाहिए या फिर हो उपयुक्त सभी। तो इक्कीसवें का सही उत्तर हो जाएगा डी, ठीक है, उपयुक्त सभी, क्योंकि यशपाल समिति के अनुसार ये सभी ऑप्शन ठीक है। Next question, question number twenty two, Yashpal समिति ने प्राथमिक शिक्षा के लिए निम्नलिखित गुणवत्ता मापदंडों का सुझाव नहीं दिया था। सरल अध्यापक शिक्षा कार्यक्रम, विद्यालय ग्रेड में प्राप्त श्रेणी, समाज में प्रतिशतता, उपस्थिति प्रतिशतता। तो बाईसवें क्वेश्चन को आप फिर से पढ़ लीजिए, समझ लीजिए और इसका सही उत्तर देंगे। देखिए जिसका सुझाव नहीं दिया गया था वो था ए, ठीक है, सरल अध्यापक शिक्षा कार्यक्रम। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, राष्ट्रीय शिक्षा नीति नाइनटीन एटी सिक्स में शामिल नहीं है। देखिए अब नई education policy भी आ चुकी है तो उसको भी आप पढ़िएगा, वीडियो भी मैं अलग से प्रोवाइड करा दूंगी। बाकी केवी के लिए आपने पढ़ा ही होगा, जिसने नहीं पढ़ा है वो मुझे कमेंट करके बता दीजिएगा किस किस टॉपिक पर आपको वीडियो चाहिए, ठीक है, आपकी पूरी हेल्प होगी यहाँ पर।
तो ट्वेंटी थ्री क्वेश्चन था, नाइनटीन एसी एटी सिक्स पॉलिसी में क्या शामिल नहीं है? पत्राचार पाठ्यक्रम, अध्यापकों की स्थिति पारिश्रमिक तथा शिक्षा, त्रिभाषा फॉर्मूला, शुल्क सहित अनिवार्य शिक्षा। तो तेईसवें का सही हो जाएगा डी, शुल्क सहित अनिवार्य शिक्षा। कहीं पर भी मेंशन नहीं है कि बच्चे को फीस देनी पड़े, ठीक है, तो इसको तो हटा ही देंगे आप। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, प्राथमिक शिक्षा के बारे में राष्ट्रीय शिक्षा नीति नाइनटीन एटी सिक्स को क्या नहीं मिला? ठीक है, आई रिपीट, प्राथमिक शिक्षा यानी कि प्राइमरी एजुकेशन के बारे में राष्ट्रीय शिक्षा नीति नाइनटीन एटी सिक्स को क्या नहीं मिला? निम्न पंजीयन व ऊंची ड्रॉप आउट दर, अप्रशिक्षित अध्यापक, विभिन्न स्तरों पर और समानता, अधिक लड़कों का ड्रॉप आउट। तो नाइनटीन एटी सिक्स पॉलिसी की बात हो रही है, इसका सही उत्तर आप लगा लेंगे डी, अधिक लड़कों का ड्रॉप आउट। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव देखेंगे फटाफट। राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा दो हज़ार पाँच किन निर्देशन सिद्धांतों पर आधारित नहीं है? नहीं है पूछ रहा है। ऑप्शन है विद्यालय के बाहर के ज्ञान को संबंध करना, विद्यार्थी विषय को समझे कि नहीं, परीक्षा अधिक कठोर बने, पाठ्यचर्या पाठ्यपुस्तकों से आगे आए। चुनिए सही ऑप्शन। देखिए पच्चीसवें का सही होगा सी, परीक्षा अधिक कठोर बने। चाहे एनसीएफ हो, चाहे आरटीई हो या फिर कोई भी आयोग हो एजुकेशन से रिलेटेड, वो कभी नहीं कहता कि जो परीक्षा है वो कठोर बने, बल्कि उसके लेवल को ऐसा बनाया जाता है कि बच्चे उसको समझ सकें, ठीक है, और आगे बढ़ सकें। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या दो हज़ार पाँच के अनुसार अंग्रेजी गणित तथा विज्ञान में कितने प्रतिशत बच्चे फेल हो जाते हैं? अंग्रेजी गणित और विज्ञान की बात हो रही है, एनसीएफ के अनुसार बताइए। Seventy percent, sixty percent, fifty percent या फिर फोर्टी परसेंट। तो ट्वेंटी सिक्स का सही उत्तर आप लगाएंगे फिफ्टी परसेंट। सत्ताईसवां, कहाँ अनुशंसा की गई है कि सामाजिक विज्ञान का अध्ययन कमज़ोर वर्गों के परिप्रेक्ष्य में करना चाहिए? एनसीएफ दो हज़ार में, एनसीएफ उन्नीस सौ पचहत्तर में, एनसीएफ नाइनटीन एटी एट में, एनसीएफ दो हज़ार पाँच में। देखिए कितनी बार एनसीएफ आ चुका है, लेकिन जो महत्वपूर्ण है, जो सही तरीके से लागू हुआ था, सबसे बढ़िया रूप था, वो था एनसीएफ दो हज़ार पाँच। ठीक है, तो क्वेश्चन को समझें, उत्तर दें जी। तो क्वेश्चन ट्वेंटी सेवन का सही उत्तर हो जाएगा डी, एनसीएफ दो हज़ार पाँच में सामाजिक विज्ञान का अध्ययन कमज़ोर वर्गों के परिप्रेक्ष्य में करना चाहिए, ऐसा मानता है कौन? एनसीएफ टू थाउजेंड फाइव। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट, बोझ मुक्त अधिगम यानी कि लर्निंग विदाउट बर्डन की अनुशंसा किसने की थी? यशपाल समिति ने, एनसीएफ दो हज़ार ने, एनसीएफ दो हज़ार पाँच में, या, या फिर इनमें से कोई नहीं। लर्निंग विदाउट बर्डन की बात कौन करता है?
यशपाल समिति, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, भारत के संविधान के नीति निर्देशक तत्व के किस अनुच्छेद में प्राथमिक शिक्षा को निःशुल्क उपलब्ध कराने की बात कही गई है? निःशुल्क यानी बिना फीस के एजुकेशन प्रोवाइड कराना भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में लिखा गया है? अनुच्छेद बयालीस में, अनुच्छेद तैंतालीस में, अनुच्छेद चौवालीस में या फिर अनुच्छेद पैंसठ में? तो इस प्रश्न का सही उत्तर आप लगा लेंगे उनतीसवें का डी, अनुच्छेद पैंसठ में निःशुल्क और निःशुल्क शिक्षा की बात की गई है प्राथमिक शिक्षा की। क्वेश्चन नंबर थर्टी, संविधान के किस संशोधन द्वारा शिक्षा के अधिकार को मौलिक अधिकार का दर्जा प्राप्त हुआ है? छियासीवें, सतासीवें, नवासी, अठासी। तो बहुत ही महत्वपूर्ण और सरल क्वेश्चन, ए लगा लेंगे आप इसका, ठीक है। छियासीवा जो संविधान संशोधन है वो बात करता है इस पर, इसको मौलिक अधिकार बना दिया गया, किसको? शिक्षा को, छियासीवें संविधान संशोधन के द्वारा। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, शिक्षा का मौलिक अधिकार कानून कब अस्तित्व में आया? एक अप्रैल दो हज़ार दस को, पाँच जून दो हज़ार दो को, पाँच मार्च दो हज़ार नौ को, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो थर्टी वन का सही उत्तर लगा लेंगे आप ए, एक अप्रैल दो हज़ार दस को, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू और आज की इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, शिक्षा के अधिकार को किस मूल अधिकार के साथ जोड़ा गया है? अनुच्छेद इक्कीस ए, अनुच्छेद बाईस सी, अनुच्छेद बीस ए, अनुच्छेद पच्चीस ए। तो शिक्षा का जो मूल अधिकार है, मूल अधिकार के साथ जोड़ा गया है, किस अनुच्छेद में जोड़ा गया है? अनुच्छेद इक्कीस ए, ठीक है। अगर बात की जाए संशोधन की तो आप छियासी बार याद रखेंगे। अगर बात की जाए मूल अधिकार अनुच्छेद की, जो मेन अनुच्छेद होता है वो है इक्कीस ए, ठीक है। तो ये थे आज के टॉप थर्टी टू question nios से रिलेटेड, ठीक है। कोर्स कोड आप देख सकते हैं यहाँ पर पाँच सौ एक ब्लॉक के क्वेश्चन थे। सिलेक्टेड क्वेश्चंस मैं आपके लिए लेकर आ रही हूँ, ठीक है, बैक टू बैक। आगे भी आपको ऐसे ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस पे वीडियो देखने को मिलेगी। तो चैनल को सब्सक्राइब करके जो बेल आइकन होता है उस पर क्लिक करके ऑल के बटन पे ज़रूर से क्लिक कर लेना, ठीक है। और आंसर्स अगर आप यहाँ पे देखना चाहते हैं थर्टी टू क्वेश्चंस के, तो यहाँ पर मैं आपको शो कर दे रही हूँ, ठीक है। वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों का फ़ायदा हो सके, ठीक है। और इसके बाद मैं आपके लिए आगे के जो पार्ट्स हैं उन पर वीडियो लेकर आऊँगी nios notes पे। बने रहिए, मैं सोनाली सिंह अगली बार मिलती हूँ। Thanks for watching.